Okay then, so CA final new syllabus में 24 का paper 2 is also over and, uh, बस 2-4 मिनट लूंगा मैं because अब आपको तैयारी करनी है आपके आने वाले पेपर्स की and specially if you have both groups then आपके पास दो छुट्टियां है, please use it to the maximum extent. उसका मैं डिस्कशन करूंगा कुछ मिनट बाद। सबसे पहले it was a manageable paper. So when I say manageable paper, कुछ क्वेश्चंस अगर, uh, मेरे देखे हुए हो मॉड्यूल से, आरटीपी से, uh, या इन जनरल आईसीएआई के सोर्सेज से, तो I feel secured and मुझे लगता है कि यार चलो पेपर हो जाएगा। Uh, 5 क्वेश्चंस, 3-3 मार्क्स सॉल्विंग वाले क्वेश्चंस थे एमसीक्यू के, तो ठीक है, that probably they are just trying to show the trend, तो ऐसा जरूरी नहीं कि थियोरी एमसीक्यूज में पूछेंगे, it will be a combination. Paper was average but lengthy as well. So obviously जो पेपर लिखता है उसको पता होता है that, uh, things are not that easy, आपको काफी मेहनत करनी पड़ती है। So that is the reason it's average paper. Majority paper from ICAI sources. So कुछ कुछ questions were as it is picked up from module, uh, कोई उसमें डाउट ही नहीं है, and, uh, that's why as I said paper manageable था। सो अब हो गया इसका डिस्कशन, बहुत ज्यादा भी इस पे नहीं जाना है। होपफुली एवरीवन, मैं बस प्रे कर रहा हूं everyone gets an exemption and maximum marks so that अपना टेंशन दूर। क्या बोलते हो? डन। अब ऑडिट का प्रिपरेशन, अगर आपका खाली एक ही ग्रुप है, ओनली ग्रुप 1 आप दे रहे हो, then in that case जी जान लगा दो आने वाले दो ढाई दिन एंड इतना अच्छा कर लो ऑडिट कि मतलब आपको जिसने ऑडिट पढ़ा है उससे भी अच्छा आपका ऑडिट हो जाए, इतनी मेहनत कर लो। 2 दिन का छुट्टी है तो ये एक अजम्पशन होता है कि पेपर डिफिकल्ट होगा, उतना ही मेहनत करो, ये अज्यूम कर लो आप लोग कि पेपर डिफिकल्ट ही आने वाला है और उतना मेहनत कर लो। सीरियसली मैं बोल रहा हूं, because अगर आपका एक ही ग्रुप है और एक ही पेपर है और उसके लिए इतना अच्छा टाइम मिल रहा है, you should not avoid that. So full focus अभी चालू कर दो, हल्के में मत लेना because 2 papers हो गए हैं। एक टेंडेंसी होता है कि चल आज थोड़ा चिल मार लेता हूँ, नेटफ्लिक्स एंड चिल नहीं, 3 दिन बाद करना ही है Netflix and chill. So please आज वो गलती मत करना। ऑलराइट गाइस, तुम लोग बताना मुझे कि तुम लोग के प्रिडिक्शंस में से कुछ आया क्या, कमेंट में बताना, and, and I would really be happy to read all your comment. So audit full focus, लिख लिख के भी तैयारी करने का तुम लोग के पास टाइम है। एटलीस्ट 2-3 बड़े चैप्टर्स कर लो, एटलीस्ट प्रोफेशनल एथिक्स आप निपटा दो आज यार, क्योंकि पता है उसमें से 15-20 मार्क, 15 मार्क तो आने ही वाला है। तो विद क्लॉजेज विद सेक्शंस इतनी अच्छी तरह से कर लो ना प्रोफेशनल एथिक्स कि वो 15 मार्क तो सिक्योर हो जाए। बाकी स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के ऊपर फोकस है आजकल, तो you can then accordingly pace your preparations. Alright guys, जिसका दोनों ग्रुप है, मैं बोलूंगा कि आज ऑडिट के ऊपर ध्यान मत दो, आज आप डीटी पढ़ सकते हो, That will be a better thing. IBS कई लोगों ने ग्रुप टू वालों ने जो दोनों ग्रुप है उन्होंने आईबीएस को हाथ भी नहीं लगाया, तो आज थोड़ा बहुत अगर उसके बारे में एक आइडिया लेना है तो तुम लोग ले सकते हो, you can just, uh, feel that. So आज अगर दोनों ग्रुप है तो आप एक काम कर सकते हो, जो आपका सेकंड ग्रुप का प्रिपरेशन है उसके ऊपर फोकस कर लो, बट टाइम वेस्ट नहीं करना है। इन शॉर्ट फुल फोकस के साथ पढ़ाई करना है। अगर ओनली ग्रुप वन है ऑडिट में अपनी जान डाल दो, दोनों ग्रुप है तो डीटी आईडीटी जो आपको लग रहा है, आईबीएस जो आपको लग रहा है अपना प्रिपरेशन के हिसाब से कर लो, एंड then कल से वापस फिर ऑडिट का जर्नी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। बट प्लीज आज का दिन वेस्ट नहीं करना, ये मुझे कमेंट में लिखकर बताओ that yes I will utilise today's day. And मैं तो बोलता हूँ कुछ टारगेट सेट कर दो, मेरे को मैसेज कर दो, किसी को मैसेज कर देना यार ये टारगेट है, ये मैं कंप्लीट करके ही सोऊँगा, ठीक है। गुड नाइट स्लीप, बिकॉज आपने लास्ट दो पेपर्स के लिए काफी मेहनत की है, यू डिजर्व इट। तो सिक्स आवर्स सेवन आवर्स का अच्छा नैप ले लेना आज, अ, रात को, एंड देन नेक्स्ट डे से वापस मोमेंटम खींच लेना, ठीक है। अभी एक, एक अच्छा पॉजिटिव फील गुड फैक्टर है, प्लीज इसको कंटिन्यू होने देना। नाम के आगे बहुत जल्द सीए लगने वाला है। Hasta la vista, keep smiling, thank you so much.